नमस्कार दोस्तों, Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी दोस्तों, आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है करवा चौथ के कुछ ऐसे प्राचीन नियम जिनका पालन करना हर महिला का कर्तव्य बनता है या उस सुहागन महिलाओं को व्रत का पालन करते समय इन सावधानियों को ज़रूर ध्यान में रखना चाहिए। अक्सर हम जो है छोटी-छोटी गलतियां कर देते हैं जिसके कारण करवा चौथ का जो पूरा फल है हमें प्राप्त नहीं होता है। करवा चौथ का जो व्रत होता है पति की लंबी आयु के लिए किया जाता है, यानी अखंड सौभाग्य के लिए किया जाता है। कई बार करवा चौथ का व्रत कई महिलाएं व कन्या करने लगती हैं, परंतु इनके नियम ज्ञात न होने के कारण उन्हें बाद में जो है जीवन में काफ़ी परेशानियों का सामना जो है करना पड़ता है, क्योंकि ये सौभाग्य से जुड़ा हुआ व्रत है, ये अखंड सौभाग्य के लिए व्रत है। तो हमें करवा चौथ के पूरे नियम जो है उनके पालन पता होने चाहिए। सबसे पहले यहाँ पर मैं बताऊंगी कि करवा चौथ पर सुहागनों को क्या नहीं करना चाहिए। इस दिन विशेष तौर पर हमें नुकीली चीज़ों का प्रयोग नहीं करना चाहिए, जैसे कैंची का प्रयोग नहीं करना चाहिए। अक्सर कपड़े काटने के लिए करवा चौथ वाला जो व्रती होते हैं या जो व्रत करती हैं महिलाएं, वो कैंची का प्रयोग कर लेती हैं, वो हमें नहीं करना चाहिए। विशेष तौर पर इस दिन आपको कैंची या जो नुकीली चीज़ें होती हैं उन्हें छुपा कर रखना चाहिए, इन्हें सामने भी नहीं रखना चाहिए, अन्यथा पति पत्नी के जो रिश्ते हैं उनमें कहीं ना कहीं जो है कड़वाहट देखने को मिलती है। करवा चौथ वाले दिन सिलाई कढ़ाई भी नहीं करनी चाहिए। व्रत के दौरान खाली समय व्यतीत करने के लिए व्रत के दिन अक्सर महिलाएं जो हैं सिलाई कढ़ाई या स्वेटर बुनने का काम करने लगती हैं। ये कार्य नहीं करने चाहिए। आप जो है पूजा पाठ कर लीजिए, मंत्रों का जाप कर लीजिए, या फिर आप कहीं घूमने चले जाइए, परंतु आप इस दिन जो है यानी करवा चौथ वाले दिन सिलाई कढ़ाई का कार्य बिल्कुल ना करें। इस दिन समय बिताने के लिए कई महिलाएं देखा गया है कि ताश के पत्ते खेलने लगती हैं, जुआ खेलने लगती हैं। ये कार्य कभी नहीं करना चाहिए। इसके अलावा आप जो है भजन का प्रयोग कर सकते हैं, भजन सुनिए, आप जो है अच्छे-अच्छे लोगों से बातचीत कीजिए, पुरानी महिलाओं के साथ बैठकर कथा का जो वाचन है वो सुनिए, तो या भागवत का भी जो कथा है आप सुन सकती हैं, वो बहुत आपको फल देगा। परंतु अगर आप इस दिन ताश के पत्ते या जुआ खेलते हैं समय व्यतीत करने के लिए, तो ये आपके घर में दरिद्रता लेकर आएगा, क्योंकि करवा चौथ करने वाली हर महिला पर जो है माता पार्वती महागौरी की कृपा और उनके अंश देखे जाते हैं। यानी आप जो कार्य उस दिन करेंगी उसी का फल आपको प्राप्त होगा। आप पूरे प्रेम भाव से और पूरी श्रद्धा के साथ करवा चौथ का पाठ करेंगी, व्रत करेंगी, तो माता पार्वती जी की कृपा आप पे पड़ेगी, आपको सौभाग्य की, यानी सौभाग्य बहुत बड़ी बात होती है, सौभाग्य प्राप्त होना, पुत्र पौत्र प्राप्त होना, धन संपत्ति प्राप्त होना, सभी जो सुख है आपको प्राप्त होने लगेंगे। इस दिन हमें किसी की निंदा नहीं करनी। अक्सर देखा गया है कि करवा चौथ की जो आजकल बहुत सी महिलाएं साथ में मिलती हैं, चुगलियां बहुत होने लगती, बुराइयां करने लगती हैं, निंदा करने लगती हैं, हंसी उड़ाने लगती हैं कि इसने कैसे कपड़े पहने, उसने कैसा मेकअप किया है, इसे देखो ये कैसी है, उसे देखो वो कैसी। बिल्कुल नहीं करना है। किसी भी व्रत में मैं कहती हूँ, जीवन में आपको कभी भी किसी की निंदा, चुगली, बुराई भूलकर भी नहीं करनी चाहिए। ये आपके राहु को बढ़ावा देता है, आपके घर में साक्षात दरिद्रता को बढ़ावा देता है। जिन महिलाओं की ये आदत होती है आप उनके जीवन पर अगर गौर करके देखेंगे, उन्हें कभी भी सुख की प्राप्ति नहीं होती है। वो चाहे धन से धनवान हो जाएंगी, परंतु जब उनका बुढ़ापा आने लगता है तो धीरे-धीरे उनके जीवन में कष्ट दिखने लगते हैं। उनके जीवन में उनको हमेशा कोई ना कोई प्रॉब्लम बनी रहती है। और जैसे मैंने कहा, महागौरी की साक्षात कृपा या उनका अंश होना बहुत बड़ी बात होती है। इस दिन आप में उनके गुण दिखाई देते हैं, तो इन चीज़ों का प्रयोग ना करें, अन्यथा आपके जीवन में आपको निश्चित ही दरिद्रता का सामना करना पड़ेगा। अब हम बात करेंगे अगले नियम की। तो इस दिन जो है, जैसे आपने टाइटल में भी देखा होगा कि इस दिन किन चीज़ों का दान नहीं करना है। आप इन चीज़ों का प्रयोग कर सकते हैं, परंतु आपको दान नहीं करना है, अन्यथा आपके जीवन में आपको कष्ट देखने पड़ेंगे। यहाँ ग्रहों से रिलेटेड ये कष्ट आपको देखने पड़ सकते हैं। तो आपको जो है पति के द्वारा दी गई कोई भी उपहार की वस्तु किसी को पहनने के लिए नहीं देनी है। आपके सिंदूर दानी में से सिंदूर किसी को नहीं देना है। आपकी मेहंदी के कोन या मेहंदी जिससे लगाती हैं वो मेहंदी नहीं देनी, यानी शेयर नहीं करनी है। आपके कपड़े तो भूलकर भी इस दिन किसी को नहीं देने हैं पहनने के लिए। आपका मंगलसूत्र नहीं देना है। साथ ही साथ आपको दूध, दही, चावल या उजला वस्त्र का जो दान होता है ये भूलकर भी नहीं करना है, अन्यथा आपके शुक्र ग्रह की पीड़ा आपको देखनी पड़ेगी। और महिलाओं के लिए दो ग्रह बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं। पहला, यहाँ पर आज मैं सिर्फ शुक्र के बारे में आपको बताऊंगी। शुक्र ग्रह अगर आपका प्रबल नहीं होगा तो आपको जीवन में कभी भी सुख शांति, वस्त्रों के जो आनंद होते हैं, सुख सुविधाएं, भौतिक सुख सुविधाएं प्राप्त कभी नहीं होंगी। और ये व्रत जो है, कई लोग कहते हैं कि पुरुष क्यों नहीं रखते हैं, महिलाएं क्यों रखती हैं? क्योंकि महिलाएं साक्षात शक्ति का प्रतीक मानी जाती हैं। उन्हीं के द्वारा जो है ये धरती चलती है। आप कभी भी देखें, हम धरती माता कहते हैं, हम गौ माता कहते हैं, हम देवियों के स्वरूपों को इतना ज़्यादा मान सम्मान देते हैं। क्यों देते हैं? क्योंकि जो महिला होती है उसमें शक्ति होती है। महिलाएं सदैव जो है पुरुषों की तुलना में ज़्यादा दर्द भी सहन करती हैं, वो ज़्यादा जो है हर चीज़ में मतलब उनके जो सिक्स सेंस होते हैं उनमें भी बहुत ज़्यादा जो है तीव्रता देखी गई है, उन्हें पहले ही चीज़ें जो है ज्ञान होने लगती हैं। तो आपको इस दिन जो है ये कार्य नहीं करना है। पति के अलावा किसी का भी चिंतन आपको नहीं करना है, अन्यथा आपको जो है इस व्रत का फल प्राप्त नहीं होगा। अब मैं यहाँ पर अपनी बहनों को एक बात और बताना चाहूँगी कि आपको इस दिन जो है धूम्रपान बिल्कुल नहीं करना है और मदिरा का सेवन और मांस का सेवन नहीं करना है। आप इस दिन का जो है गैप रखें, आपको नहीं तो आपके व्रत का पूरा फल जो है प्राप्त नहीं होगा। अब यहाँ पर कई लोगों ने मुझसे पूछा था कि अगर जो चूड़ियाँ होती हैं जैसे कई बार वो टूट जाती हैं या कई बार जो वो ख़राब हो जाती हैं, श्रृंगार करते समय अगर चूड़ियाँ टूट जाएं तो आपको किसी भी प्रकार की चिंता करने की कोई बात नहीं, क्योंकि हमें नहीं पता है वो किस मेटल से बनी है। कई बार वो टूट जाती हैं तो उसमें आपका कोई दोष नहीं होता है, आपको उन्हें रख लेना है और दूसरे दिन उसे बहते जल में आप जो है प्रवाहित कर दें, तो आपके घर में वो, परंतु उसे टूटी हुई चूड़ियों को घर में ना रखें। और इस दिन कोशिश करें कि नई चूड़ियाँ धारण करने की, क्योंकि सुहाग का पर्व है और चूड़ियाँ सबसे ज़्यादा प्रतीक मानी जाती हैं सुहाग की। तो कोशिश करें कि नई चूड़ियाँ लें, अच्छे रंग की चूड़ियाँ लें, काले भूरे नीले रंग के रंगों का प्रयोग ना करें, लाल हरे पीले रंगों का प्रयोग करें, जो माता लक्ष्मी, माता सरस्वती, माँ दुर्गा को साक्षी, जैसे माँ गौरी को जो प्रसन्न कर सकते हैं, आप इनका प्रयोग करेंगे तो आपके जीवन में आपको खुशहाली देखने को मिलेगी। पति से प्यार की बातें करें, विवाद इस दिन ना करें, यही अच्छा रहेगा। किसी भी बात को लेकर अपने मन को दुखी ना करें, किसी भी प्रकार का मन में दुख ना आने दें। यदि कोई घर में कोई गलत काम करता भी है तो कोशिश करें कि इस दिन घर में विवाद ना हो, झगड़ा ना हो। और सभी प्रकार के, क्योंकि आप नियम रख रही हैं, निर्जला व्रत भी रख रही हैं, परंतु कहीं ना कहीं अगर पति का अपमान हो जाता है या बेकार में कोई झगड़ा हो जाता है, छोटी-मोटी टेंशन हो जाती है, तो वो भी कहीं ना कहीं हमारे मन को ख़राब करती है और वो चीज़ें भी परेशानी का कारण बनती है। तो इस दिन कोशिश करें खुश रहें, प्रसन्न रहें। जितनी आप खुश रहेंगी, जितनी आप बनेंगी संवरेंगी, उतनी ही लक्ष्मी जी की कृपा आपके घर पर साक्षात बनेगी। जितनी आप खुश रहेंगी, जितनी आपके मन से हंसी निकलेगी, खुशी निकलेगी, उतनी ही आपके घर में खुशहाली आएगी। तो भाइयों और बहनों, मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।